देखिए, महाकाल मंदिर एक मर्यादा है और वहाँ का एक प्रोटोकॉल भी है और वहाँ एक ड्रेस कोड भी है। ड्रेस कोड जो है उसका मर्यादा का पालन और साथ ही भगवान महाकाल अवंतिका के राजा है। तो राजा के सामने कोई भी व्यक्ति न तो पगड़ी बांधकर, न सर पे कपड़ा बांधकर, न सर पे कफन टाइप कपड़ा बांधकर और न ही टोप, केप इत्यादि पहन के जाते हैं। ये एक महाकाल साहब महाराज की, राजा धीराज की मर्यादा है और उसका पालन भी मंदिर समिति समय समय पे करती है और निर्देश भी देती है। लेकिन फिर भी पद प्रतिष्ठा और अन्य बात को लेके कई मर्तबा ऐसी बातें सामने आती है कि भगवान महाकाल राजा धीराज के सामने लोग पगड़ी, टोपी, केप और ताज, जैसे कि आज एक वायरल जो मीडिया में हुआ है, जो हमारी उज्जैन की ही बालिका है, वो मिस इंडिया बनी है और उसको जो ताज मिला है वो गर्व की बात है उज्जैन के लिए और भगवान महाकाल उसे और यशस्वी भी करे। लेकिन उस ताज का भगवान महाकाल के समक्ष पहन के जाना कम से कम थोड़ी सी मर्यादा के अनुकूल नहीं है। वो वहाँ जाकर वो ताज हाथों में ले जाके भगवान महाकाल की यदि शरण में रख के और उनसे प्रार्थना करती तो उससे उसका मान भी बढ़ता, सम्मान भी बढ़ता और ताज जो है उसके जो सर पे आया है वो सदैव बना भी रहे, ऐसी भगवान से प्रार्थना थी। लेकिन मर्यादा के अनुकूल ऐसे लोगों को काम करना चाहिए। हमारे उज्जैन की लड़की है, उसने गौरव प्राप्त किया है, लेकिन मंदिर का भी गौरव बना रहे, मंदिर की मर्यादा भी बनी रहे, ये हम चाहते हैं। और प्रशासन भी पुनः ऐसी बातों पे संज्ञान लेते रहे जिससे कि राजा धीराज महाकाल की मर्यादा का पालन सदैव होता रहे।